नमस्कार दोस्तों मैं है वीवेक और आप देख रहें इंटेक इंडिया आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने हो लहाँ कि अक्टूबर के महीने में कौन-कौन से नय स्मार्टफोन इंडिया में लॉंच होने वाले हैं तो चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तों यहां पर सबसे पहले बात करे तो रीयांमी का जो 10 series है ओँ हो शकता अक्टूबर में आपको दोदेखने को मिल जाए यहां पर जो 10 series के ताथ कई सारे स्मार्टफोन आएंगे के Realme 10, Realme 10i, Realme 10 Pro, तीस तरीके के बहुत सारे Realme 10 स्रीज के तक आपको स्मार्टफोन देखने को मिल जागा, दोस्तों अगला स्मार्टफोन है Realme के तरफ से, यहां पर Realme GT Neo 4 हो सकता, अक्तूबर में देखने को मिल जागा, इसमें Snapdragon 8 Gen 1 प्रोसेसर देखने को मिल जागा, 1.5K का आपको M.0 दिस्प्ले देखने को मिल जागा, और इसमें 100 वाट का चार्डर देखने को मिल जागा, तो इसका जो स्पेसिफिकेशन है, काफी नेक्स ट्रेबल का होने वाला है, इसतरे के कई सारे स्मार्टफोन देखने को मिलेंगे, जोस्तों यहां पर अक्टूबर के महिने में, Motorola और Infinix के तरब से कई सारे स्मार्टफोन देखने को मिलेंगे, इनके बारे में अर्भिक पोही हुआ ऐसा ख़बर नहीं है, लेकिन फिर भी यहां पर rumor आ रहे है कि आने वाला है तो यहां पर हो सकता है अक्टूबर के महिने में जी ओफोन फाइब आजाए अब दोस्तों बात करें कि सावी के तरफ से सामी ट्वेड लाइट यहां पर अक्टूबर में देखने को मिलेगा यह मीड़ ऑफ अक्टूबर यहां पर लॉंच होगा इसमें आपको स्नेप देन का 778G का प्रोसेसर देखने को मिलेगा 6.55 इंची का आपको M2 डिस्पले देखने को मिल जागा और वहीं बात करें तो इसमें फास्ट चार्जिंग वेगर सारा कुछ देखने को मिल जागा दोस्ते यहां पर हम सामी के बात करें तो सामी के तरफ से और देखने को मिलेगा तो अक्तूबर क महिनय में अका स्मार्टफोन लेकर किया सकता है जिसका नाम है आइकू-नियो शेबन इसमें आपको डैमेंचिती 9000 पिलस का हैंपर प्रोशेसर देखने को मिल जाएगा, जिसका अंतूर्स को 1 राघ पर जाता है, यानि कि 1.000.000 से ज्यादे हैं पर अंतूर्स को राता है, यानि ओबर ओल यह पर्फॉर्मन्स वाइज का आफी बेहतर स्मार्टपोन रहने वाला ह इसमें 2K स्क्रीन होने वाला है 120 हर्ट का हैंपर दिस्प्ले देखने को मिलने वाला है और इसके साथ आपको 120 वाट का चार्जर भी देखने को मिल जाएगा यह जो स्मार्टपोन है mid of October में आपको देखने को मिल जागा वहीं दोस्तों बात करें तो OnePlus के तरफ से OnePlus Nord 3 स्मार्टफोन इस October के महिने में देखने को मिल जागा इसमें 50MP का triple rear camera देखने को मिलने वाला है इसका जो processor है MediaTek का Diamonds T800 का processor इसमें आने वाला है अपने Pixel Series के ताथ Google Pixel 7 और 7 Pro यहां पर लांच करने वाला है जो कि काफी दिनों से वो यहां पर flagship लेबल का स्मार्टफोन नहीं लांच कर रहे थे तो अब फाइनली वो गूगल Pixel 7 और 7 Pro यहां पर October के महिने में लांच करने वाले है यहां पर मैं आपको बताऊं तो इसमें Tensor का G2 का processor देखने को मिलने वाला है इसमें new design और यहां पर new camera देखने को मिलेगा और दोस्तों जो Pixel camera होता है वो सबसे अच्छे camera होता है Android स्मार्टफोन के वहीं दोस्तों इसके launching के बाद करें तो यह आपको October के first week कि या फिर आपको mid of October में देखने को मिल जागा जो कि यह काफी अच्छा यहां पर launch होने वाला है इस October के महिने में सबसे बड़ा launch होने वाला है Google के तरफ से तो दोस्तों यहां पर 10 ऐसे smartphone में बताए है जो कि इस October के महिने में आपको देखने को मिलने वाला है और दोस्तों यहां पर जादा तर चांसे हैं कि यह smartphone launch ही हो जाने वाले है तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताए अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथी इस चैनल को जबने से सब्सक्राइब कर लिजिए और वीडियो का अपने दोस्तों को साथ भी सेर किजिए